हेलो, कैसे हैं आप सभी? पूरा उम्मीद और विश्वास कि आप सभी स्वस्थ हैं, मस्त हैं, तंदुरुस्त हैं और आप अपनी परीक्षाओं की तैयारी में जो है जमकर लगे हुए हैं। तो आज की यह क्लास जो है क्लास ट्वेल्थ के इंग्लिश का आठवां चैप्टर, जिस चैप्टर का नाम है How Free Is The Press, जिसके राइटर हैं डोरोथी एल सेयर्स। इस पूरे चैप्टर को जो है आप हिंदी में पढ़ेंगे और इस प्रकार से पढ़ेंगे कि पूरा के पूरा चैप्टर जो है आपके दिल और दिमाग दोनों में फिट हो जाए। तो आइए सभा को शुरू करते हैं। लेकिन आपको हम बता दें, इससे पहले सात चैप्टर आप पढ़ के आ रहे हैं और सातों के सातों दिल और दिमाग में बैठा लिए हैं, उसके जो है पीडीएफ नोट्स भी आपको दे दिए गए हैं। तो आज जो है आठवां चैप्टर के कल्याण है। तो हमनी के जानते हैं कि किसी को किसी भी चैप्टर के पढ़ने से पहले उसके राइटर के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। आपके मन में प्रश्न आता है कि सर राइटर के बारे में हम लोग क्यों पढ़ते हैं? तो राइटर से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो हैं ज़्यादातर पूछे जाते हैं, इसीलिए पढ़ते हैं। तो आइए इस चैप्टर के राइटर के बारे में पहले हमनी के जानकारी लेते हैं। तो देखिए, इस चैप्टर की राइटर के बारे में अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले आपके मन में प्रश्न यह आएगा, How Free Is The Press जो है क्या है सर? तो एगो निबंध है जिसे इंग्लिश में हमनी के कहते हैं essay. How Free Is The Press का है एसे है, जिसके राइटर कौन है? तो डोरोथी एल सेयर्स है, जिनका पूरा नाम डोरोथी लेह सेयर्स है। और ये जो है एक महिला हैं, याद रखिएगा, ठीक है। तो देखिए, आपसे प्रश्न पूछा How Free Is The Press के राइटर डोरोथी एल सेयर्स, अब मान के चलिए याद नहीं रहा था तो ट्रिक लगाइए, How Free Is The Press. Press कहे के मतलब कि आयरन करे वाला, लेकिन यहाँ पे मतलब दूसरा है, ठीक है, ट्रिक है, ट्रिक है। How Free Is The Press यानी प्रेस, अब फ्री लिखल है तो फ्री में अगर प्रेस करल जाए प्रेस, तो आदमी धोतियों प्रेस करावे लगता है, धोती द्रोथी, यानी कि How Free Is The Press के राइटर कौन है? डोरोथी एल सेयर्स, ठीक है, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि डोरोथी एल सेयर्स का जो है पूरा नाम तो डोरोथी एल से लेह होता है और एस से सेयर होता है, डोरोथी एल सेयर्स, ठीक है, लेह सेयर्स, याद रखिएगा। इनका जन्म कब हुआ? तो तेरह जून अठारह सौ तिरानवे को। जन्म कब हुआ? तेरह जून अठारह सौ तिरानवे को ऑक्सफोर्ड में हुआ था। ऑक्सफोर्ड कहाँ है? तो यूनाइटेड किंगडम में है, यूके में है, यूनाइटेड किंगडम जिसे शॉर्ट में यूके बोलेंगे। कब जन्म हुआ? तेरह जून अठारह सौ तिरानवे। और डेड यानी कि इनका देहांत कब हुआ? तो तेरह दिसंबर उन्नीस सौ, सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ को हुआ। आ कितने साल के में? चौंसठ साल जो है ये जिंदा रही और चौंसठ साल के बाद जो है इस पृथ्वी को छोड़कर चली गई। ठीक है, विट विथम यानी कि इनका जो है देहांत कहाँ हुआ, तो विथम जो है जगह का नाम था और यूनाइटेड किंगडम में ही जो है इनका देहांत हुआ। जन्म ऑक्सफोर्ड में हुआ था और मृत्यु जो है विथम में हुआ। ठीक है, वेरी गुड। कितने साल की, कितने साल तक जिंदा रही? चौंसठ साल तक, याद रखिएगा। अब आपसे पूछ देवे कि आखिर है का, तो है का, तो an English crime writer and poet and essayist, मतलब एजिस्ट भी जो है आप कह सकते हैं, एजिस्ट। ठीक है, ये जो है आप रखेंगे। फिर शॉर्ट स्टोरी राइटर भी जो है ये रही है, शॉर्ट स्टोरी राइटर। फिर नाटक भी जो है ये बहुत बढ़िया लिखती थी, जिसे कॉमिक्स आप कहते हैं इंग्लिश में। तो देखिए ये जो है इंग्लिश क्राइम राइटर यानी कि अंग्रेज अंग्रेजी में जो है का तो क्राइम होता था तो उस पे जो है लिखती थी। उसके बाद ये पोएट थी, पोएट मतलब क्या होता है, कविता लिखने वाली। ठीक है, चलिए उसके बाद जो है एजिस्ट कहने का मतलब निबंधकार भी थी और उसके बाद शॉर्ट स्टोरी राइटर यानी कि लघु कथाकार भी इनको जो है कहा जाता है। ठीक है भाई, ऑब्जेक्टिव जब आवे तो देखना है कि चारों में से अगर कोई है तो टिक करेंगे, चारों में से नहीं है तो नहीं टिक करेंगे। चारों में से कोई एक मान के चलिए एजिस्ट लिखल है निबंधकार, तो उसको टिक करेंगे। जैसे पूछेगा प्रश्न कैसे, तो डोरोथी एल सेयर्स क्या है, तो आपको जो है बताना है, ये चारों में से कोई एक होगा तो टिक कर दीजिए, सही है कि नहीं। इनका एजुकेशन कहाँ तक हुआ, तो समरविल कॉलेज, समरविल कॉलेज जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आता है, वहां से जो है इनकी शिक्षा जो है पूरी हुई। कब हुआ, तो 1915 में। 1915 में समरविल कॉलेज ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से जो है इनकी जो है शिक्षा पूरी हुई, याद रखिएगा। नेक्स्ट है स्पाउस। स्पाउस मीन्स का होता है तो पति या पत्नी। तो ये जो है महिला है तो इनके जो है पति ही होंगे। तो इनके पति का नाम ओसवाल्ड अथर्टन फ्लेमिंग था, ओसवाल्ड अथर्टन फ्लेमिंग, याद रखिएगा। नेक्स्ट है फेमस वर्क। इन्होंने जो है कौन कौन से जो है फेमस वर्क यानी कि क्या क्या ऐसी लिखी जो फेमस रहा, याद रखिएगा। Clouds of witness, clouds of witness के राइटर कौन, तो डोरोथी एल सेयर्स। अननेचुरल डेथ, इसके भी राइटर कौन है, तो डोरोथी एल सेयर्स हैं। फिर जो है नाइन टेलर्स के राइटर भी जो है डोरोथी एल सेयर्स हैं। गॉडी नाइट के राइटर भी जो है डोरोथी एल सेयर्स हैं। और इनके जो है बच्चे चिल्ड्रेन, तो एगो बच्चा था जिनका नाम का था तो जॉन एंथोनी फ्लेमिंग, याद रखिएगा। ठीक है, तो ये जो है उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। देखिए किसी भी राइटर में जो है इंग्लिश के राइटर के बात करें तो उससे ऑब्जेक्टिव कहाँ कहाँ से पूछता है, तो एगो जो है आपसे पूछेगा चैप्टर और राइटर के नाम, दूसरा का इंपॉर्टेंट है जन्म और मृत्यु, तीसरा का इंपॉर्टेंट है कि इनका जो है फेमस वर्क जो है कौन कौन रहा।
आ ये सब एकदम पूछता ही पूछता है, बाकी जो है कभी कदार जो है पूछता है, लेकिन हम सब करवा दिए, जौन पूछे जौन के जो है एकदम सही करके आवेला है। आ सब के जो है पीडीएफ नोट से देखिए, हम लोग जो है जब चैप्टर पढ़ाते हैं तो चैप्टर में हम लोगों को देते क्या हैं, जैसे आप बहुत सारे लोग जो हैं लिए हुए हैं तो उन लोगों से भी पूछिएगा, पहले राइटर के जो है नोट्स देते हैं हम लोग, फिर चैप्टर के जो है नोट्स देते हैं, फिर subjective question answer, objective question answer, recorded video, उसके बाद जो है question paper solution, model paper solution और सबसे इंपॉर्टेंट टेस्ट सीरीज। अब आप कहेंगे सर इतना सारा मिलता कहाँ है, तो प्ले स्टोर पे हम लोगों का ही जो है, आप लोगों का ही जो है वो एप्लीकेशन है जिसका नाम है SGS classes. SGS classes app को जो है आप इंस्टॉल कर लीजिए, उसमें रजिस्टर्ड कीजिए और इंग्लिश हिंदी के कोर्स को जो है जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं। या आप हमसे पूरा साइंस पढ़ना चाहते हैं हमारी टीम से, या आप जो है आर्ट्स पढ़ना चाहते हैं तो भी जो है यहाँ पे सब सुविधाएं जो है उपलब्ध है। आप एक बार आइए तो सही, मज़ा नहीं आने लगा तब फिर जो है आप कहिएगा, ठीक है। अब जो है हम लोग इस चैप्टर के बारे में पढ़ेंगे। तो चैप्टर का नाम है how free is the press. Press मतलब क्या होता है, तो न्यूज वाला, टीवी वाला। तो प्रेस जो है किस प्रकार से स्वतंत्र है उस पे हम लोग जो है बातचीत करेंगे। यानी जो है प्रेस जो मीडिया वाला होता है कैसे स्वतंत्र है, इस पर जो है ये पूरा जो है लिखा गया है। ये पूरा चैप्टर को, चैप्टर का है तो एगो ऐसे है, निबंध है। तो देखिए अब हम लोग पढ़ेंगे। तो चैप्टर की शुरुआत में जो है लेखिका कहती है कि प्रेस की स्वतंत्रता क्या है। तब प्रेस की स्वतंत्रता लेखिका कहती है कि अभी जब युद्ध चल रहा है, युद्ध कहने का मतलब जो है प्रथम विश्व युद्ध जो है उस समय चल रहा था, तो उस समय जो है ये लेखिका कहती हैं कि अभी युद्ध चल रहा है तो प्रेस की स्वतंत्रता के बारे में हम बात नहीं करके और ना ही जो है प्रेस पे क्या प्रतिबंध है इस पे बात नहीं करके हम ये बात करते हैं कि आखिर जो है प्रेस किस प्रकार काम करता है और ये कितना झूठ बताता है और कितना सच बताता है। और ये जो है जो न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, जो न्यूज़ देखते हैं, उनके लिए जो है बहुत अच्छी जानकारी होगी। और अगर जो है प्रेस अपने आप में स्वतंत्र है तो किस प्रकार से स्वतंत्र है, और अगर जो है उस पे प्रतिबंध प्रतिबंध लगा है तो किस प्रकार से जो है वो प्रतिबंधित है। ठीक है, तो प्रेस की स्वतंत्रता के बारे में जो है इस चैप्टर में आगे जो है लेखिका बात करती है। लेखिका आगे कह रही है कि प्रेस की स्वतंत्रता की बात करें तो इंग्लैंड के प्रेस जो है हम सबसे अच्छा मानते हैं। इंग्लैंड के प्रेस का है तो वो जो है सरकार को बना सकती है, सरकार को गिरा सकती है, किसी को भी जो है गलत ठहरा सकती है, किसी को भी जो है सही ठहरा सकती है। ये इंग्लैंड के प्रेस की स्वतंत्र, इंग्लैंड के प्रेस को जो है स्वतंत्रता मिला हुआ है कि किसी के बारे में भी कुछ भी जो है लिख सकती है, क्योंकि जो है इंग्लैंड के जो है इंग्लैंड के ही जो है लेखिका हैं, तो इंग्लैंड के बारे में ही जो है बता रही हैं। तो इंग्लैंड के जो है जो भी हैं इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे तो इंग्लैंड के प्रेस के बारे में ही हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन उससे आप अपने यहाँ के भी जो है रिलेट कर सकते हैं। तो लेखिका कह रही हैं कि इंग्लैंड के प्रेस को जो है इतना स्वतंत्रता मिला है कि वो किसी पे कुछ भी लिख सकता है, सरकार को गिरा भी सकता है, बना भी सकता है, किसी मंत्री विधायक के बारे में भी जो है कुछ लिख सकता है और वो अपने आप में स्वतंत्र है। ठीक है, लेखिका कह रही है कि किसी भी प्रेस को जो है बड़ा लेवल पे ले जाने के लिए या कोई भी प्रेस जो है या मीडिया जो है दो चीज़ों पे जो है डिपेंड करती है। जानते हैं कैसे? देखिए यहाँ पे लिखल है टू चीफ फैक्टर्स है, यानी कोई भी मीडिया या प्रेस जो है दो गो चीज़ पे डिपेंड करता है। पहला है एडवर्टाइजमेंट और दूसरा है ऑनर्स, मतलब कि मालिक। अब समझिए कैसे, यानी कोई भी जो है न्यूज़पेपर पहला एडवर्टाइजमेंट, यानी न्यूज़पेपर जो आप खरीद रहे हैं तीन रुपया में, चार रुपया में, पाँच रुपया में, का लगता है कि न्यूज़पेपर जो है तीन चार रुपया में ओकर मालिक जो है कमा के आ उससे जो है एकदम घरे जो है बिल्डिंग बना ले ले होगा या करोड़पति बन गई होगा? नहीं, लेखिका कह रही है कि दो तीन रुपया से जो है उसका कुछ नहीं होता है। इसीलिए जो है कोई भी न्यूज़पेपर किस बात पे डिपेंड करता है? तो एडवर्टाइजमेंट पे। एडवर्टाइजमेंट कहने का मतलब प्रचार। आप देखते होंगे न्यूज़पेपर में कोनो कंपनी के जो है कोई जैसे कि कोई सामान, जैसे कि चाय पत्ती या जो है कोई खेलने का सामान, या न्यूज़पेपर में बहुत सारे जो है प्रचार आपको देखने को मिलता है। तो प्रचार से ही जो है न्यूज़पेपर वाले को जो है इनकम होता है और न्यूज़पेपर वाले जो है अपन हिसाब से जो है उससे इनकम, जैसे प्रचार करवाने के लिए अपने हिसाब से जो है वो पैसा लेते हैं। अगर विश्वास नहीं है तो न्यूज़पेपर में आप चाहते हैं कि आपका जन्मदिन का जो है फोटो के साथ लिखा रहे कि आपका जन्मदिन है आज, तो न्यूज़पेपर वाले से बातचीत कीजिएगा तो कहेगा कि हजार रुपया लगेगा या पाँच सौ रुपया लगेगा। वैसे ही कोई कंपनी जब अपने चीज का प्रचार करवाती है तो न्यूज़पेपर के एडवर्टाइजमेंट कहा जाता है और एडवर्टाइजमेंट के लिए जो है जो ऑनर होते हैं या न्यूज़पेपर वाले होते हैं वो बहुत सारे पैसा लेते हैं और उसी पैसा से जो है न्यूज़पेपर जो है कंट्रोल किया जाता है। और दूसरा जो है न्यूज़पेपर जिस पे डिपेंडेंट है या न्यूज़पेपर का जो कमीनी है वो है उसके जो है ऑनर, जो न्यूज़पेपर के ऑनर होते हैं। वो ऑनर किस प्रकार से काम करते हैं? तो किसी मंत्री के बारे में गलत लिखा गया हो या सही लिखा गया हो तो मंत्री जो है क्या करता है कि अगर अपने बारे में प्रचार करवाना हो या जनता के बारे में जो है अच्छा बातें जो है पहुंचाना हो तो मंत्री ऑनर को पैसा देती है, मालिक को, और कहती है कि मेरे बारे में अच्छा छापो, जिससे जो है ऑनर को जो है प्रॉफिट होता है और ऑनर जो है वो जो है बात आगे पहुंचाता है। तो यहाँ पे कहा गया है कि कोई भी न्यूज़पेपर जो है दो कारणों से जो है विकसित होती है, और दो कारण कौन से हैं, तो पहला एडवर्टाइजमेंट यानी प्रचार प्रसार, और दूसरा जो है उसके मालिक। उसके मालिक के ऊपर डिपेंड करता है, अगर उसके मालिक ईमानदार हैं तो वो न्यूज़पेपर जो है ईमानदार होगा, लेकिन मालिक जो है भ्रष्ट हैं तो ज़्यादा पैसा कमाएंगे और किसी के बारे में भी जो है कुछ भी लिख सकते हैं। ये हम नहीं, ये कौन, डोरोथी एल सेयर्स जो है इस चैप्टर में कह रहे हैं, याद रखिएगा, ठीक है। आगे कह रही हैं कि जितने भी जो हैं जैसे समाचार पत्र, तो समाचार पत्र देखिएगा कोई जो है एक रुपया के आता है, कोई जो है पाँच रुपया वाला आता है। तो ज़्यादातर आदमी जो है पाँच रुपया वाला ही जो है पढ़ना पसंद करता है, इसलिए पढ़ना पसंद करता है कि महंगा होगा तो उसमें जो है अच्छी अच्छी बातें लिखी हुई होगी और अच्छे अच्छे जो है जानकारियाँ होंगी। लेकिन जितना महंगा पत्र होता है उसमें उतना ही जो है भ्रष्ट चीज़ें लिखी हुई रहती है। ये बातें जो है कौन कह रहा है, तो लेखिका कह रही हैं डोरोथी एल सेयर से। आगे जो है लेखिका कह रही हैं तो कि कम दाम वाला पत्र जो होता है, समाचार पत्र जो न्यूज़पेपर होता है, वो ज़्यादा कम प्रभावी होता है। कम प्रभावी इसलिए होता है क्योंकि पाठक यानी जो पढ़ते हैं लोग, उनको लगता है कि कम दाम वाला पेपर है तो इसमें जो है उतना अच्छा अच्छा जानकारी या चीज़ नहीं लिखा होगा, जबकि ज़्यादा दाम वाला में ज़्यादा अच्छा लिखा होगा। लेकिन ज़्यादा दाम वाला न्यूज़पेपर ही जो है वो जो है क्या करता है, तो खराब खराब गलत गलत चीज़ें लिख देता है, जिससे न्यूज़पेपर जो है लगता है कि एकदम सच्चाई छपले है और लोगों को जो है अफवाहें में जो है शामिल कर लेता है, ठीक है। तो आगे फिर लेखिका कह रही है कि समाचार पत्र पढ़ने वालों को विश्वास दिलाना। देखिए समाचार पत्र यानी कि न्यूज़पेपर आप ले रहे हैं तो आपको विश्वास होगा कि फलाना न्यूज़पेपर जो है का है, तो वो जो है एकदम एक नंबर है। तो उस न्यूज़पेपर को ले रहे हैं आप क्यों? क्योंकि उसमें जो है दिलचस्प चीज़ें लिखी गई हो, उसमें जो है किसी के बारे में जो है बढ़िया से लिखल गई हो, फनी चीज़ें यानी मजाकिया चीज़ें भी लिखी गई हो, खेल के बारे में भी लिखी गई हो, आपके आसपास में होने वाली घटनाओं के बारे में भी जो है लिखी गई हो। तो ये सभी जब लिखी हुई रहती है तो आपको लगता है कि नहीं, इस समाचार पत्र वाला जो है इसमें सब जानकारी है, ये जो है एकदम अच्छा है। तब समाचार पत्र वाले जो हैं अपने पाठक यानी कि पढ़ने वाले को विश्वास दिलाने के लिए उसमें जो है बढ़ा चढ़ा के चीजें लिखते हैं, जिससे कि उनके जो ग्राहक हैं उन विश्वास करें कि नहीं ये सही छपले है। लेकिन ग्राहक भी जानते हैं, जानकर भी जो है वो समाचार पत्र वालों के खिलाफ जो है आवाज नहीं उठा सकते हैं, ठीक है। आगे जो है लेखिका कह रही है कि समाचार पत्र में जो है काफी ज्यादा जो है झूठ लिखल रहता है, तो बहुत कम जो है उसमें सच लिखल रहता है। लेखिका जो है एक फेमस जो है राइटर हैं, तो उनके बारे में भी जो है इंग्लैंड के न्यूज़पेपर में एगो में छापा गया था कि का, तो न्यूज़पेपर में छापा गया था कि लेखिका जो है उसमें एक न्यूज़पेपर नहीं आता है जिसमें किसी व्यक्ति के बारे में विशेष रूप से लिखा रहता है कि फलना ही है तो चिलना ही है, इतना कमाते हैं, ऐसे खाते हैं। तो वही जो है एक पत्र में इंग्लैंड के न्यूज़पेपर में लेखिका के बारे में लिखा गया था और लगभग आठ हजार शब्दों में लिखा गया था। लेखिका जब उस पत्र को पढ़ती हैं तो मालूम चलता है कि आठ हजार शब्द में से मात्र अढ़ाई सौ शब्द ही जो है लेखिका के बारे में सही लिखा गया था, बाकी के बाकी सभी शब्द जो हैं का लिखल गई था तो एकदम लेखिका के बारे में गलत लिखल गई था। लेखिका खुद उस न्यूज़पेपर को पढ़ती है, आठ हजार शब्दों में लिखल गई है, आ आठ हजार में से मात्र अढ़ाई सौ शब्द ही सही है, बाकी पूरे के पूरे जो हैं गलती शब्द हैं, ये जो है लेखिका कह रही हैं। ठीक है, आगे जो है लेखिका कह रही हैं कि बहुत सारी चीज़ों से यह स्पष्ट होता है कि न्यूज़पेपर वाले जो है ग्राहकों को विश्वास दिलाने के लिए उसमें क्या-क्या जो है गलत छापते हैं। जैसे लेखिका कह रही हैं कि एक पेपर में मेरे बारे में लिखा था कि मिसेज सेयर्स ने बताया कि वह नियुक्ति के अलावा और नाटक नहीं लिखेगी। एक पेपर में लिखा था ने मिसेज सेयर के बारे में, जैसे मिसेज सेयर कहने का मतलब डोरोथी एल सेयर से, तो ये एगो फेमस राइटर थी, तो इनके बारे में बार बार पेपर में आता था। तो एगो न्यूज़पेपर में लिखल था कि मिसेज सेयर जो है बता रही हैं कि उनको जो है सिर्फ नौकरी चाहिए, नौकरी के अलावा जो है कोई वो जो है नाटक नहीं लिखेंगी। जबकि लेखिका में ऐसा कुछ नहीं था। लेखिका जो है ऐसे ऐसे उपन्यास लिखती थी, उपन्यास में जो है ज़्यादा पैसा मिलता था, लेकिन उपन्यास से अच्छा जो है वो नाटक लिखती थी। और वो बार बार ये भी कहती थी कि उपन्यास को हम लिखना छोड़ सकते हैं लेकिन नाटक को हम लिखना नहीं छोड़ सकते हैं। लेकिन न्यूज़पेपर में लिख ले था का तो नाटक नहीं लिखेगी। तो लेखिका बताती है कि हमारे नाम के फायदा उठा के न्यूज़पेपर वाला जो है कितना गलत छापता है अपने न्यूज़ को जो है सही बताने के लिए। आगे लेखिका एक और कह रही है कि एक और न्यूज़पेपर में जो है का छपल था एक दिन कि फ्लैट में चोर घुस गया था। लेखिका कह रही थी कि मेरे बारे में छापा गया था कि मेरे फ्लैट में जो है चोर घुस गया था और चोर के चोर को जो है पकड़ने के लिए हम जो है फ्लैट में कूद पड़े थे, जबकि ये पूरा के पूरा जो है गलत है। काहे गलत है? तब उसमें लिखा था जानकारी ठीक कि फ्लैट में चोर घुसा था, लेकिन लेखिका के घर में नहीं घुसा था, लेखिका के रूम में नहीं घुसल था। और उसको बचाना जो है कौन चोर को पकड़ने के लिए कौन प्रयास कर रहा था, तो न्यूज़पेपर जो देने आता है सुबह सुबह वो प्रयास कर रहा था। लेकिन न्यूज़पेपर वाला जो है अपन न्यूज़ को बढ़ाने के लिए लेखिका के नाम का उपयोग करता है कि का, तो वहाँ जो है लेखिका के फ्लैट में जो है चोर घुसा था, जिसको जो है पकड़ने के लिए लेखिका जो है कूद पड़ी थी। कितना गलत बात है। आ इतना कि तीन दिन पहले का न्यूज़ था, लेकिन जिस दिन छपा था उस दिन का डेट दिया गया था। न्यूज़पेपर वाला ये चाहता था कि मामला जो है शांत हो गया है, तो इसको हाईलाइट करने के लिए डेट भी तीन दिन बाद का दे देले था। ठीक है, तो इतना गलत जो है न्यूज़ वाला जो है छापा है, ये लेखिका के बारे में लेखिका ही बता रही है। लेखिका एक और बात बता रही है कि एक और न्यूज़पेपर में जो है मेरे बारे में लिखा गया है कि मेरे दो पसंदीदा शौक हैं, गार्डनिंग और कीपिंग कैट्स। यानी कि लेखिका के बारे में एक न्यूज़पेपर में लिखा गया है, हास्य वाला में, हास्य जहाँ पे हंसी मजाक रहता है उसमें लिखा गया है कि मिसेस सेयर यानी डोरोथी एल सेयर्स को जो है गार्डनिंग यानी कि बागबानी करने का जो है बड़ी शौक है और उसके बाद जो है बिल्ली पालने का जो है बहुत ज़्यादा शौक है। लेकिन लेखिका बताती हैं कि सबसे ज़्यादा किसी चीज़ से हमको नफरत है तो गार्डनिंग यानी बागबानी करने में मुझे मुझे कोई पसंद नहीं है। आ, अगर रही बिल्ली पोसने की बात तो बिल्ली मैं कभी पोसी नहीं हूँ। मेरे घर में एगो बिल्ली है जो आती है, मेरा दूध जो है पी जाती है, भोजन खा जाती है, मेरे साथ जो है बेड पे रहती है, उसका जो है बाल झाड़ना पड़ता है, बेड गंदा हो जाता है तो, लेकिन मैं उसके पसंदीदा या शौकीन नहीं हूँ। मुझे जो है किताबें पढ़ना जो है अच्छा लगता है, नाटक और उपन्यास लिखना जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। लेखिका जो है आगे बता रही है कि सवा एगो न्यूज़पेपर में ई लिखल था, लेखिका जो है आगे बता रही हैं कि एगो न्यूज़पेपर में ई लिखल था कि सवा घंटे में मैंने बीस हजार शब्दों का भाषण दिया। लेखिका एक जगह भाषण देने गई थी तो बिहान भैला न्यूज़पेपर में ये लिखा गया कि लेखिका ने सवा घंटे में यानी एक घंटा पंद्रह मिनट में बीस हजार शब्दों में भाषण दिया, जबकि पूरा के पूरा गलत है। आज जो न्यूज़पेपर वाला वहाँ पे था उसको लेखिका जो है पूरा के पूरा भाषण भी दे दी थी। और वो कितना में लिखल था, आठ हजार शब्दों में लिखल था, लेकिन न्यूज़पेपर वाला जो है बढ़ा चढ़ा के कितना में लिखा कि लेखिका जो है बीस हजार शब्दों में का भाषण दी है, कितना में, सवा घंटों में। सवा घंटों में बीस हजार शब्दों का भाषण देना जो है संभव नहीं है। लेखिका बता रही है कि संभव नहीं है। और जो पत्र छापने वाला था उसको हम बताए भी थे कि आठ हजार के भाषण है, लेकिन वो बढ़ा चढ़ा के बीस हजार शब्द लिख दिले था। कितना जो है गलत है। और मेरे नाम का फायदा और पेपर को जो है और भी बढ़ा चढ़ा के पाठकों में प्रदर्शित करने का जो है ये न्यूज़पेपर वाले काम करते हैं। आगे लेखिका ये भी कह रही है कि प्रेस का विरोध करने पर भोगना पड़ेगा, यानी ये जितना भी गलत छपा हुआ है इसका कोई भी जो है पाठक विरोध नहीं कर सकता। पाठक कहने का मतलब जो पढ़ने वाले लोग होते हैं वो भी जानते हैं कि इसमें जो है कुछ चीज़ गलत है। जैसे कोई नेता आ रहा है, कोई जो है नया पार्टी जो है आ रहा है, या कोई हीरो हीरोइन के बारे में जो है बहुत सारा बढ़ा चढ़ा के लिखा रहता है, लेकिन एगो जो है पढ़ने वाला पाठक जो है इसके बारे में कभी आवाज़ नहीं उठा सकता है। और अगर किसी किसी के बारे में लिखा गया है, जैसे मान के चलिए लेखिका के बारे में इतना सारा गलत चीज़ लिखा गया था, तो लेखिका जो है जानबूझकर भी जो है आवाज़ें नहीं उठा सकती है। वहाँ के अगर कोई राजनेता के बारे में लिखल है तो वो भी जो है नहीं बोल सकता है, और कोई हीरो हीरोइन के बारे में लिखल है तो वो भी नहीं बोल सकता है। जिस दिन आवाज़ उठाएगा उस दिन जो है प्रेस वाला जो है कहता है कि तुमको भोगना पड़ेगा, और पेपर में क्या लिख देता है कि प्रेस की स्वतंत्रता को जो है लोग, बड़े लोग जो है दबाने की कोशिश कर रहे हैं। इसीलिए कोई भी नेता या राजनेता जो है प्रेस की, प्रेस को जो है रोक नहीं सकता है, ठीक है, और ना ही जो है उसके खिलाफ आवाज़ उठा सकता है। जैसे ही कोई नेता आवाज़ उठाता है तो उसके बारे में गलत न्यूज़ में छाप दिया जाता है और कहा जाता है कि प्रेस की स्वतंत्रता को जो है रोकने की कोशिश की जा रही है, लेकिन ऐसा नहीं है। वो लोग जो है कुछ भी कर सकते हैं। ये जो है प्रेस की स्वतंत्रता वास्तव में गलत है, ऐसी लेखिका कह रही हैं कि ऐसी स्वतंत्रता नहीं होनी चाहिए। लेकिन लेखिका आगे कह रही है कि हम प्रेस पर नियंत्रण नहीं कह कर सकते हैं, यानी हम लोग अगर चाहें कि प्रेस को जो है इन सब गलत चीज़ों से जो है बचाया जाए या इससे जो है रोका जाए तो हम लोग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग जो है एक छोटे मोटे लोग हैं और अगर कोई चिट्ठी लिख के आप देते हैं या कोई राजनेता जो है रोकने की कोशिश करता है तो उसको जो है कहा जाता है कि आपको भोगना पड़ेगा, और बिहान भला न्यूज़ में उनके बारे में गलत चीज़ें छपाई जाती है और गलत चीज़ें बताई जाती हैं और लास्ट में ये भी लिख दिया जाता है कि प्रेस की स्वतंत्रता को रोकने का जो है लोगों द्वारा प्रयास किया जा रहा है। ठीक है, लेखिका आगे कह रही हैं कि बहुत सारे न्यूज़ वाले जो हैं, न्यूज़ एंकर जो हैं ईमानदार भी होते हैं, लेकिन ईमानदार होने के बावजूद भी जो है वो सही न्यूज़ को जो है नहीं छाप सकते हैं, क्योंकि मालिक का उन पे दबाव होता है, बड़े बड़े नेताओं का दबाव होता है, जिसके कारण जो है वो सही न्यूज़ नहीं छाप सकते हैं और ईमानदार होने के बावजूद भी जो हैं वो विपरीत कार्य करते हैं और बहुत सारे लोग जो हैं जब नहीं कर पाते हैं तो वो नौकरी जो है छोड़ देते हैं। आप जानते भी हैं कि भारत में जो है रवीश कुमार जो है इसीलिए छोड़े थे क्योंकि उन पे दबाव बना के जो है किसी के लिए जो है प्रचार करने का दबाव बना था। ठीक है, तो आगे जो है क्या कह रही हैं कि क्या जो है पढ़ने वाले लोग जो है स्वतंत्र हैं। आगे लेखिका कह रही हैं कि जो भी न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं क्या वो स्वतंत्र हैं? उनको जो है गलत न्यूज़ दी जा रही है, किसी चीज़ को बढ़ा चढ़ा के बताया जा रहा है और किसी चीज़ के बारे में जो है भ्रामक प्रचार किया जा रहा है। क्या पाठक स्वतंत्र है? न्यूज़पेपर तो स्वतंत्र है, प्रेस स्वतंत्र है, क्या पढ़ने वाले लोग जो है स्वतंत्र हैं? नहीं स्वतंत्र हैं, ऐसा जो है लेखिका कह रही हैं। और आगे कह रही हैं कि आप जो हैं एक राजनेता को जो है वोट देते हैं, वोट देके जो है उसे संसद या विधानसभा में भेजते हैं और उसको जब मन जो जब जो है लोग हटा सकते हैं, जब मन जब बैठा सकते हैं, सरकार को जब मन गिरा सकते हैं, जब मन जो है बना सकते हैं सरकार को, लेकिन प्रेस पे जो है नहीं आप अंकुश लगा सकते हैं, ऐसा लेखिका जो है इस चैप्टर में कह रही हैं। और लेखिका ये भी कह रही हैं कि प्रेस जो है स्वतंत्र है, लेकिन वो जो है अपनी स्वतंत्रता का जो है गलत जो है फायदा उठा रहे हैं। ठीक है, तो इसी जो है यही सब चीजें जो है इस चैप्टर में लिखा गया था कि प्रेस जो है कैसे काम करता है, उसको कैसे नहीं रोका जा सकता है, वो जो है कैसे कैसे चीजों को जो है बढ़ा चढ़ा के लिखता है। तो हमें उम्मीद है कि पूरा के पूरा चैप्टर जो है आपके दिल और दिमाग में छप गया होगा। तो इस चैप्टर के आप जो है ऑब्जेक्टिव पढ़ लीजिए, सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर को देख लीजिए और उसके बाद इस वीडियो लेक्चर को दोबारा आप देख लीजिए। उसके बाद जो है आपको कभी भी जो है इंग्लिश के इस चैप्टर से जो है कोई भी प्रश्न नहीं छूटेगा और आप जो है एकदम गर्दा उड़ा के आइएगा। तो इसी तरह से जो है हम लोग इंग्लिश को जो है पूरा कंप्लीट करेंगे। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, धन्यवाद।